नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडेय। हम आज बात करेंगे कि शनिदेव के किस मंत्र का कब जप करना चाहिए और उससे किस तरह के फायदे होते हैं। शनिदेव के मंत्र जप करने का सही तरीका क्या है और मंत्र जप करने से किस प्रकार आपके काम बनेंगे, इस विषय पर आज बात करेंगे। बात करेंगे बारह राशि के लोगों के दैनिक राशिफल की और कार्यक्रम के अंत में आपको बताएंगे एक वास्तु टिप के बारे में और साथ ही साथ बताएंगे सफलता के सक्सेस मंत्र के बारे में। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं पंचांग। दिनांक अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस दिन रविवार, तिथि है वैशाख कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि, प्रातः काल आठ बज के इक्कीस मिनट तक। नक्षत्र है मूल नक्षत्र, चंद्रमा धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। राहु काल का समय शाम के चार बज के तीस मिनट से लगभग छह बजे तक। पश्चिम दिशा की तरफ यात्रा करने की मनाही है, लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है, मजबूरी है, तो जरा सा पान का पत्ता खाकर और भगवान का स्मरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे। अब जान लेते हैं दिनांक अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस दिन रविवार को प्रातः काल पांच बजकर तीस मिनट पर ग्रहों की स्थिति क्या है। सूर्य, शुक्र और बृहस्पति विद्यमान हैं मेष राशि में, केतु कन्या राशि में, चंद्रमा धनु राशि में, शनि कुंभ राशि में, बुध, राहु और मंगल फिलहाल संचरण कर रहे हैं मीन राशि में। ग्रहों की इसी स्थिति के आधार पर आगे हम जानेंगे कि आपका दैनिक राशिफल क्या रहने वाला है। आज हम बात कर रहे हैं शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए मंत्रों के प्रयोग के बारे में।
सबसे पहले जानते हैं शनि को प्रसन्न करने के उपाय क्या हैं। देखिए, शनिदेव को प्रसन्न करने की तीन विधियां हैं। शनिदेव को प्रसन्न कर सकते हैं आचरण से, रत्नों से और मंत्र से। आचरण से अगर आप शनिदेव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आहार शुद्धि करिए, अपना व्यवहार विचार बेहतर करिए और नियमित रूप से दान और धर्म का पालन करिए। शनि के लिए रत्नों में जलीय रत्न या वायु तत्व के रत्न धारण करना सबसे ज्यादा बेहतर होगा। लेकिन इन दोनों तरीकों से भी ज्यादा जो बढ़िया तरीका है वो मंत्र जप का है। मंत्र जप का तरीका सर्वश्रेष्ठ तरीका है जिससे शनिदेव अति शीघ्र बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। अलग अलग समस्याओं के निवारण के लिए शनिदेव के अलग अलग मंत्रों का, विभिन्न मंत्रों का प्रयोग किया जाता है। अगर आप अपना आचरण ठीक रखें, अपना व्यवहार, अपना स्वभाव, अपना खान पान अगर आप ठीक रखें और साथ में मंत्रों का जप करें तो इसके परिणाम अद्भुत होंगे, इसके परिणाम बहुत ज्यादा बेहतर होंगे। यानी अगर आप शनिदेव के लिए मंत्र पढ़ रहे हैं और आपका आचरण, आपका खान पान, आपका व्यवहार शुद्ध है तो शनि के मंत्रों को जपने के विशेष फायदे आपको प्राप्त होंगे। कार्यक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक वास्तु टिप के बारे में और साथ ही साथ बताएंगे सफलता के लिए सक्सेस मंत्र के बारे में। अब जान लेते हैं मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क राशि के लोगों का दैनिक राशिफल। मेष राशि, कोई शुभ सूचना आपको प्राप्त होगी, आपके काम की प्रशंसा होगी, आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा। खाने पीने की वस्तु का अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा।
वृषभ राशि, व्यर्थ की चिंता हो सकती है। रिश्तों में समस्या से बचाव करें। करियर में परिवर्तन की स्थिति बन रही है। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड़ का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी। मिथुन राशि, स्वास्थ्य का लाभ होगा। कोई मनोकामना आपकी पूरी होगी। काम की रुकावट आपकी दूर होगी। भगवान सूर्य को अगर जल अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। कर्क राशि, स्वास्थ्य में सुधार होगा। रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। रिश्तों की समस्या आपकी हल होगी। खाने पीने की वस्तु का अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। अब आप शनि की बाधाओं से मुक्ति चाहते हैं, शनिदेव को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो मंत्र का जप कैसे करेंगे, इसकी विधि क्या होगी? शनिदेव के मंत्रों का जप कोई भी कर सकता है, चाहे वो स्त्री हो या वो पुरुष हो। शनिदेव के मंत्रों का जप पूर्व या पश्चिम दिशा की तरफ चेहरा करके करना उत्तम होगा। शनिदेव के मंत्र का जप करना चाहते हैं तो जप का सही समय होगा संध्या काल में, सूर्यास्त के आसपास या मध्यरात्रि में शनि के मंत्र का जप कर सकते हैं। रुद्राक्ष की माला से या लाल चंदन की माला से आप शनिदेव के मंत्र का जप कर सकते हैं। उत्तम होगा कि रुद्राक्ष की माला से शनिदेव के मंत्र का जप किया जाए। अपने घर में शनिदेव का चित्र या मूर्ति न लगाएं। बेहतर होगा मानसिक रूप से शनिदेव को याद करके मंत्रों का जप करेंगे।
और आप घर में अपने शनि मंत्र का जप कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि घर में शनि के मंत्र का जप नहीं करना चाहिए। आप अपने घर में अपने पूजा स्थान पर शनि के मंत्र का जप जरूर कर सकते हैं, लेकिन शनि का चित्र या शनि की मूर्ति आप अपने घर में मत रखिएगा। मंत्र जप करने के पहले अपने गुरु या भगवान शिव को याद करिएगा, तब मंत्र का जप करना शुरू करिएगा। देखिए, बहुत सारे लोग काले रंग के कपड़े पहन करके शनिदेव के मंत्र का जप करते हैं या शनिदेव की पूजा करते हैं। तो कोई भी गृहस्थ व्यक्ति काले रंग के वस्त्र पहन करके मंत्र जप ना करे। शनि के लिए मंत्र जप से अगर आप विशेष फायदा चाहते हैं तो सफेद वस्त्र या आसमानी वस्त्र पहन करके आप शनि के लिए मंत्र जप कर सकते हैं। अपने घर में पूजा स्थान पर बैठ करके नियमित रूप से शनिदेव के मंत्र का जप करिए, आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। कार्यक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक वास्तु टिप के बारे में और साथ ही साथ बताएंगे सफलता के लिए एक सक्सेस मंत्र के बारे में। अब जान लेते हैं सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि के लोगों का दैनिक राशिफल। सिंह राशि, धन लाभ के योग बन रहे हैं, रिश्तों की समस्याएं कम होंगी, आपकी प्रतिष्ठा इस समय बढ़ेगी। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। कन्या राशि, व्यर्थ की दौड़ भाग रह सकती है, धन के खर्चे आपके बढ़े रहेंगे, स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखें। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड़ का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी।
तुला राशि, संतान पक्ष की उन्नति होगी, आकस्मिक धन का लाभ होगा, किसी यात्रा पर इस समय जा सकते हैं। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। वृश्चिक राशि, संपत्ति लाभ के योग बन रहे हैं, रुके हुए तमाम काम पूरे होंगे, धन लाभ के योग दिख रहे हैं। खाने पीने की वस्तु का अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। अब हम आपको बताते हैं शनिदेव के अलग अलग मंत्रों के बारे में और किस मंत्र का आप किस स्थिति में जप करेंगे ये भी आपको समझाने की कोशिश करते हैं। पहला मंत्र जो अक्सर आप जपते हैं या जो कार्यक्रमों में आपने सुना होगा वो मंत्र है ओम शं शनैश्चराय नमः। ओम शं शनैश्चराय नमः। सामान्य रूप से इस मंत्र का जप रोज शाम को एक सौ आठ बार करना चाहिए। शनि संबंधी समस्याएं, शनि संबंधी बाधाएं इस मंत्र को जपने से निश्चित रूप से दूर होंगी। दूसरा शनिदेव का तांत्रिक मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः। ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः। ये शनिदेव का तांत्रिक मंत्र है। शनि की दशा चल रही हो आपकी, यानी शनि की महादशा हो, शनि की अंतरदशा हो, तो इस मंत्र का जप करना आपके लिए लाभकारी रहेगा। तीसरा मंत्र देखिए, अद्भुत मंत्र है। सूर्य पुत्रो दीर्घ देहो विशालाक्षः शिवप्रियः मंदचारः प्रसन्नात्मा पीड़ाम हरतु मे शनि।
अगर आपकी साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रही है, जिसकी वजह से आपको पीड़ा हो रही है, जिसकी वजह से आपको कष्ट हो रहा है, तब आप इस मंत्र का जप करिएगा। शनि की पीड़ा से बचने के लिए इस मंत्र को रोज शाम को एक सौ आठ दिनों तक आप जप करते जाइए। शनि की साढ़े साती और शनि की पीड़ाओं से आपको छुटकारा मिलेगा। पुनः आपको याद दिला दें कि आप अपने घर में शनि का मंत्र पढ़ सकते हैं, उनका चित्र और उनकी मूर्ति नहीं लगाएंगे। मंत्र का जप करेंगे रुद्राक्ष की माला से, और मंत्र का जप करने के पहले अपने गुरु, अपने इष्ट या भगवान शिव का स्मरण करेंगे, कल्याण होगा। कार्यक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक वास्तु टिप के बारे में और साथ ही साथ बताएंगे सफलता का विशेष उपाय सक्सेस मंत्र के बारे में। अब जान लेते हैं धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि के लोगों का दैनिक राशिफल। धनु राशि, करियर में सफलता के योग बन रहे हैं, धन लाभ के योग आपके लिए दिख रहे हैं, मानसिक समस्याएं आपकी हल होंगी। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। मकर राशि, काम की अधिकता रहेगी, स्वास्थ्य आपका बिगड़ सकता है, महत्वपूर्ण काम आपके बीच में रुक सकते हैं। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड़ का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी। कुंभ राशि, काम का दबाव बढ़ेगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, कोई रुका हुआ काम आपका बन जाएगा। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा।
मीन राशि, करियर की समस्या हल होगी, स्वास्थ्य में आपके सुधार होगा, लेकिन अपने नजदीकी रिश्तों पर थोड़ा सा ध्यान इस समय बनाए रखें। खाने पीने की वस्तु का अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। तो ये तो रहा बारह राशि के लोगों के लिए उनका दैनिक राशिफल। अब जान लेते हैं आपके जीवन, आपके धन और संपत्ति के लिए एक वास्तु टिप। घर के मुख्य द्वार या अपने गेट का रंग काला मत रखिएगा। घर के मुख्य द्वार का रंग या गेट का रंग काला न रखें, नहीं तो आपके जीवन में और घर में रहने वालों के जीवन में बेवजह का संघर्ष बढ़ेगा। अब जानते हैं अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस दिन रविवार का सक्सेस मंत्र क्या है। अट्ठाईस अप्रैल रविवार को प्रातः काल भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। इसके बाद एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो दिन भर के कार्यों में आपको सफलता अवश्य मिलेगी। तो आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, इसी कामना के साथ मुझे दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए good news today. नमस्कार।